जनम कब लेना है और बरना कब है हम दिसाइद नहीं कर सकते पर कैसे लेना है तो आपके साइद कर सकते नमस्का सुषान केस की सीबी आई जाच पर शरत पवार का तंज कहीं हाल दबोल कर केस जैसा नहो जाए एक्टर सुषान सिंग राजपूत केस में सुप्रीम कोड के फैसले के बाद केंदर अन्वेशर ब्यूरू सीबी आई एक्शन हमें है इस बिच राष्टवादी कॉंडर्स पार्टी एन्सीपी चीफ सरत पवार ने सीबी आई जाच पर तंज कहस्ते हुए कहा कि कहीं इसका भी हाल नरेन दबोल कर मर्डर केस की तरह नहो जाए जो अभी तक नहीं सुल जाए पूर्व केंडरी मंतरी शरत पवार ने कहा मुझे यकीन है कि महाराज सरका सुशान सिंग राजपूत के मामले को सीबी आई को सौपने और जाच पिक्के में पूरी तरह से सयोग करने के उस्तम नयाले के फैसले का सम्मान करेगी सीबी आई जाच पर तंच करते हुए एंसीपी चीफ सरक पवार ने कहा मुझे अमीद है कि जाच आगे नहीं बढ़ेगी जैसा कि डॉक्टर नरेंद दाबूलकर की हत्या के मामले में भी किया गया था जिसकी जाच 2014 में सीबी आई ने शुरू की थी और जो अभी भी अंसुल जी है सुप्रिम कोट के फैसले के बाद अब ये बात तो पकी है हो चुकी है कि सुशान केस की जाच संपूर्ट तरीके से सीबी आई करेगी हाज सीबी आई एक एहम बैटक करने वाली है जिसमें जाच को आगे कैसे बढ़ाया जाए इस पर रणनेती तयार होगी इस बैटक में सीबी आई से यह तैकिया करेंगे कि सुशान केस की जाच कब तक शुरू करनी है तो बस यही थी एक कबर अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज को लाइक करें वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल सब्सक्राइब करें धन्यवाद चैहन